नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आईएएस पर। So with an eye on China, the Indian government has finally decided to move ahead with the Arunachal frontier project, जिसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, बताया जा रहा है कि ये india का one of the toughest project होने वाला है जो कि हम लोग arunachal pradesh में बनाने वाले हैं। इसमें जो हमारा खर्चा आने वाला है that is going to be more than 40,000 crore जो कि गवर्नमेंट यहाँ पे स्पेंड करेगी, जिसके चलते हम लोग बेसिकली Arunachal में तवांग से लेकर शुरू होता हुआ जो विजयनगर तक जाने वाला पूरा का पूरा एरिया है, इसको हम लोग हाईवेज के साथ कनेक्ट करने वाले हैं। और इसमें अप्रॉक्सीमेटली जो हमारा LAC का लाइन है, जो कि हम china के साथ यहाँ पे बॉर्डर शेयर करते हैं, उसमें इसके बिल्कुल पैरेलली आपका ये वाला प्रोजेक्ट है जो कि बनने वाला है। बात करेंगे इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट के बारे में, इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं उसको समझा जाएगा, एंड china का इस चीज़ को लेकर क्या रिएक्शन है उसको भी डिस्कस किया जाएगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल राइट, सो आज से 8 साल पहले की बात है जब इस प्रोजेक्ट को सबसे पहली बार एनविसाज किया गया था 2014 में बाय किरण रिजिजू। उस टाइम पे वो minister of state for home affairs थे, जो कि बेसिकली बॉर्डर अफेयर्स के ऊपर लुक आफ्टर कर रहे थे। एंड इमीडिएटली 2014 में ही होम मिनिस्टर ने इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए ministry of road and transport highway को बल्कि एक डीपीआर बनाने के लिए भी उनको उनका काम सौंप दिया था। लेकिन काफी साल तक इस प्रोजेक्ट को लेकर गवर्नमेंट जो है वो शांत रही। And now finally we are seeing 26 नवंबर 2022 की ये वाली खबर आपके सामने है। The Modi government has decided to move ahead with the Arunachal frontier highway, जो कि बताया जा रहा है कि बहुत ही ज़्यादा मुश्किल, बहुत ही ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट होने वाला है Arunachal के स्टेट में, कीपिंग china इन माइंड। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि ऑलमोस्ट 7 डेकेड्स के बाद India has now initiated a massive infrastructure building, the showpiece of which is going to be the Arunachal frontier highway, जो कि अभी तक का india का सबसे बड़ा और टफेस्ट प्रोजेक्ट होने वाला है। अगर हम लोग इसकी ज्योग्राफी को समझें तो बेसिकली जो ये वाली सड़क है it will begin from Mago in Arunachal Pradesh, which is very very close to Bhutan. उसके बाद ये तवांग से पास करेगी और उसके बाद अपर सुबनसिरी, टूटिंग, मेचुका, अपर सियांग, दिबांग वैली करते कराते ये फाइनली विजयनगर के पास पहुंच जाएगी, जो कि ऑलमोस्ट आपको म्यांमार बॉर्डर के पास देखने को मिल जाता है। इसका एक रफ मैप आपके सामने आप लोग देख सकते हैं कि तवांग से शुरू होगा और उसके बाद ये मेजर एरियाज जैसे कि ईस्ट कामेंग हुआ, अपर सुबनसिरी हुआ, देन अपर सियांग हुआ, उसके बाद दिबांग वैली हुई, इवन यहाँ पे किबिथू को भी कनेक्ट किया जाएगा एंड फाइनली विजयनगर के साथ इसका कनेक्शन किया जाएगा, जिसके चलते ये पूरा का पूरा जो हमारा बॉर्डर एरिया है उसको प्रॉपरली कवर किया जाएगा। बल्कि आप यहां पर देख पाएंगे दिस इज द लाइन जिसको कि India ऑफिशियली LAC की लाइन मानता है। ये वो वाला बॉर्डर है जिसको कि हम लोग मैकमोहन लाइन बोलते हैं, which was finalised between Tibet and India आज से कई साल पहले। और इसी लाइन के पैरेलल हम लोग इस पूरे के पूरे हाईवे को बनाने वाले हैं, जिसकी लेंथ अप्रॉक्सीमेटली 2000 किलोमीटर लंबी लेंथ होने वाली है। इसको लेके बताया जा रहा है कि क्योंकि ये प्रोजेक्ट बहुत ही ज़्यादा बड़ा है तो इसको लेकर जो खर्चा आएगा that is approximately going to be minimum और मिनिमम 40,000 करोड़, बल्कि कुछ आंकड़े यहाँ पे 44,000 करोड़ के आसपास भी उन्होंने फिगर्स को बताया है कि इतना खर्चा हमें देखने को मिल सकता है। इस पूरे के पूरे Arunachal फ्रंटियर हाईवे में हमें कुल मिला के तीन नेशनल हाईवेज देखने को मिलेंगे। Number one is going to be the frontier highway, second is going to be the transnational highway and third is going to be the east west industrial corridor highway. बल्कि ये वाले जो तीन नेशनल हाईवेज होंगे इनको आपस में कनेक्ट करने के लिए जो बीच में इंटरकनेक्टिविटी जहां जहां पर मिसिंग होगी उसके लिए छह vertical diagonal inter highway corridors बनाए जाएंगे, जिनकी लेंथ अलग से 2178 किलोमीटर होने वाली है। सो ओवरऑल आप लोग मान सकते हैं कि 2000 प्लस 2178 किलोमीटर यानी कि लगभग लगभग 4200 किलोमीटर की आसपास की सड़कें हैं जो कि हम लोग Arunachal के एरिया में बनाने वाले हैं। बल्कि इसकी जो फर्दर डिटेल्स हैं वो भी यहाँ पर आपके सामने हैं। ये सारी की सारी डिटेल्स उसी डीपीआर से निकली हैं जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम ने मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट को बनाने के लिए कहा था। चाहें तो इसको आप लोग वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। नाउ बताया जा रहा है कि ऑब्वियसली इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट के चलते जो हमारी मिलिट्री है, जो हमारे सशस्त्र बल हैं, उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है, because it will be a huge capability jump for the military, because उसके चलते मिलिट्री जो है वो सीमलेसली और अपने जो अपने मेन और इक्विपमेंट हैं उनको मूव करने के लिए जो उनका पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तैयार हो जाएगा to the border as and when needed for induction and de induction. Problem यहाँ पर क्या थी कि जब भी हम Arunachal में बात करते हैं तो मिलिट्री की मूवमेंट बहुत टफ होती थी, बल्कि जितने भी यहाँ पे सैन्य अभ्यास करवाए जाते हैं Arunachal में उसमें मैक्सिमम में दिक्कत यही आती है कि हम लोग को मूवमेंट करने में बहुत समय लगता है, बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। उसी टाइम को हम कम करना चाहते हैं। We want to quicken it and we want to also make it seamless कि हमें कभी भी दिक्कत ना आए, फिर भले वहाँ पे मौसम सर्दी का हो भले गर्मी का हो, हमें कभी भी वैसी दिक्कतें ना आए। और अगर आप इस प्रोजेक्ट को कंबाइन करते हैं सेला टनल के प्रोजेक्ट के साथ, जो कि आपको मालूम होगा वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट बाई लेन टनल है at an altitude of more than 13,000 feet, जब वो पूरा हो जाएगा, जो कि बाय the way आने वाले साल जनवरी में जिसकी इनॉग्रेशन होने वाली है, वंस that is done, उसके बाद कहा जा रहा है कि एक बहुत ही बड़ा बूस्ट मिलने वाला है हमारी पूरी की पूरी कनेक्टिविटी को, जो कि Arunachal pradesh में देखने को मिलने वाली है। सबसे बड़ा फायदा इसमें यही है कि अभी तक क्या हो रहा था, सेला टनल की वजह से, सेला टनल के ना होने की वजह से जो चाइनीज़ मिलिट्री थी वो india की मिलिट्री की मूवमेंट के ऊपर नज़र रख पा रही थी, लेकिन once we have this Sela tunnel in place, उसके बाद चाइनीज़ मिलिट्री ऐसा नहीं कर पाएगी। एंड अगर आप इसको कंबाइन कर देते हैं Arunachal फ्रंटियर हाईवे के साथ तो ओवरऑल एक बहुत ही मेजर बूस्ट हमें मिलने वाला है। अगर बात करें china की इस चीज़ को लेकर रिएक्शन क्या है, तो 2014 में ही china ने उस टाइम पे इसको लेकर ऑब्जेक्शन रेज किया था, जब ये चीज़ सामने आई थी कि पीएमओ के ऑफिस के द्वारा इस प्रोजेक्ट को अप्रूवल दे दिया गया है। china ने कहा था, before the border problem is solved we hope the Indian side will not take any action that could further complicate the relevant issue so as to preserve the current situation of peace and stability in the border area. ये उस टाइम पे चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर की स्पोक्समैन होंग ले के द्वारा कहा गया था। और आपको बता दें कि जो डिस्प्यूट है ये तो ऑलमोस्ट अब, अ, 60 साल हो गए हैं, चलता ही आ रहा है। सो india ने जो है इस चीज़ को बिल्कुल भी इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ा है। And eventually India, since it is unmoved, India has been carrying out a massive infrastructure push in the north east, जिसमें कि हम लोग Arunachal और सिक्किम के ऊपर मेजर फोकस रख रहे हैं। और बहुत सारे ब्रिजेस हुए, बहुत सारी इक्विपमेंट्स को हम लोग ट्रांसपोर्ट करने के लिए बहुत सारी सड़कें हैं जिसको कि हम लोग तेज़ी से बना रहे हैं। बल्कि जो Arunachal के सीएम हैं पेमा खंडू, उन्होंने भी इस चीज़ को लेकर स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ बासठ इतिहास था और वो दोबारा दोहराया नहीं जाएगा। In 1962 the scenario was very very different. उस टाइम पे इस इलाके में जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो काफ़ी ख़राब था, काफ़ी पुअर था। Despite that the Indian army fought bravely, bravely and sacrificed thousands of lives to protect the motherland. But today we are not what we were in 1962, जो कि अगेन बताता है कि india बेसिकली अब यहाँ पे पीछे नहीं हटने वाला है और LAC के इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर को और भी तेज़ी से बढ़ावा देने वाले हैं। But there is one challenge also जो कि हम लोग यहाँ पे फेस करेंगे, और वो चैलेंज बेसिकली ये है कि india में जो ज्योग्राफी है जहाँ पर हम लोग इस पूरे के पूरे हाईवे को बनाने वाले हैं वो काफ़ी टफ ज्योग्राफी है, वो काफ़ी मुश्किल टेरेन्स हैं, और ये इन कंपैरिजन टू china उनके लिए प्रॉब्लम्स उतनी नहीं आती हैं। Because अगर आप देखेंगे तो ये आप यहाँ पे देख पाएंगे लाइन है, दिस इज द लाइन जो कि बेसिकली बॉर्डर को डिमार्केट करती है। प्रॉब्लम क्या है कि बॉर्डर के इस तरफ यानी कि india में हमें मेजरली देखने को मिलते हैं mountains, that is the mighty Himalayas. लेकिन अगर आप उस तरफ देखेंगे तो उस तरफ आपको देखने को मिलते हैं प्लेटूज। तो प्लेटूज में क्या है, सड़कें बनानी रिलेटिवली आसान है, फ्लैट लैंड है, लेकिन माउंटेन्स के केस में ऐसा नहीं है। तो india को यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में काफ़ी मुशक्क़त होगी, काफ़ी मेहनत लगेगी। लेकिन हाँ, क्योंकि हमने ऑलरेडी इसको लेकर अब चीज़ों की शुरुआत कर दी है, सो, uh, मोस्टली हम लोग बहुत जल्दी इस प्रोजेक्ट को यहाँ पे परिणाम दे देंगे एंड इवेंचुअली हमारा भी इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं इस पूरे की पूरी डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि Testbook आपके लिए लेकर आया SuperCoaching, जिसमें कि आपको जीएस कोर्सेज, ऑप्शनल कोर्सेज और सीसैट कोर्सेज सभी के कोर्सेज आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में दिए जा रहे हैं, विच में, जिसमें कि आपको बड़ा ऑफर भी दिया जा रहा है। That is you are getting the entire subscription in only 22,499 rupees अगर आप लोग मेरा coupon code ANIRUDH use करते हैं। इसमें आपको मेरे द्वारा बनाया हुआ जो साइंस एंड टेक का कोर्स है वो भी अवेलेबल करवाया जाएगा। Thank you so much for listening, stay tuned and stay.